तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में एक तो आपके एग्ज़ाम के बारे में, upcoming exam of the CSIR June two twenty twenty two जो कि कंडक्ट होने जा रहा है आपका अभी रिसेंटली ही। इसके अलावा मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि जो कम टाइम बचा है, क्योंकि आठ तारीख हो चुकी है और आपका पेपर जो है just it is just near, very near, तो आप किस तरीके से जो है अपनी प्रिपरेशन को और एनहांस कर सकते हैं, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जहाँ से हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ में आपका जो है क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको हंड्रेड परसेंट वहाँ से क्वेश्चंस मिलेंगे। तो आज मैं इसके बारे में डिस्कशन करने वाला हूँ। एक तो डेट कौन सी है आपकी, उसके अलावा जो है आपका कौन-कौन से टॉपिक्स आपको इतने कम टाइम में आप प्रिपेयर कर सकते हैं। Hello students, this is Kapil and welcome to Gyan Bindu Academy YouTube channel. तो सबसे पहले जो CSIR conduct करने जा रहा है जून बाईस का exam, that is going to be conducted on seventeen September twenty twenty two। और ये जो पेपर है आपका वो दो शिफ्ट में होगा, एक मॉर्निंग शिफ्ट में होगा जो कि होगा nine, nine to twelve P M. इसके अलावा जो इवनिंग शिफ्ट वाला पेपर है वो होगा आपका थ्री। और ये बात आप लोगों को पता ही है कि यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस होता है, दोनों जो शिफ्ट हैं उनका जो पेपर है वो डिफरेंट आएगा। मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर अलग आएगा, इवनिंग शिफ्ट का पेपर अलग आएगा। तो दोनों का नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा मार्क्स का, उसके बाद में आपकी मेरिट लिस्ट लगेगी। तो please be prepared for the seventeenth September twenty twenty two and all the best for this exam. तो अभी मैं बात करूंगा कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप within eight to nine days जो आपके बचे हैं CSIR के पेपर में, उसमें आप प्रिपरेशन कर सकते हैं। And let me tell you few topics such as from biochemistry. Let me tell you आपको जो है जो प्रिपेयर करना चाहिए, एंजाइम्स प्रिपेयर करने चाहिए। एंजाइम्स से आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ में क्वेश्चन पूछा जाता है। एंजाइम्स के अलावा प्रोटीन स्ट्रक्चर का आपको जो है ध्यान रखना पड़ेगा, प्रोटीन स्ट्रक्चर का क्वेश्चन ज़रूर आता है। इसके अलावा प्रोटीन स्ट्रक्चर में ही रामाचंद्रन प्लॉट है, उसको थोड़ा सा आप लोगों को थोड़ा ब्रशअप करके जाना पड़ेगा, रामाचंद्रन प्लॉट। इसके अलावा अगर मैं बात करूं बायोकेमिस्ट्री में तो मेटाबॉलिज्म, और मेटाबॉलिज्म में भी बहुत ज़्यादा आपको डिटेल में नहीं जाना है। Let me tell you glycolysis, उसका रेगुलेशन, टीसीए साइकिल, उसका regulation, electron transport chain and the ATP synthesis. ठीक है, सिर्फ इतना पोर्शन कवर अप करना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो मेजॉरिटी ऑफ the questions हैं या तो वो ग्लाइकोलिसिस से आते हैं या फिर टीसीए साइकिल से आते हैं या फिर आपके इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन से आते हैं। तो ये तीन चार टॉपिक तो मैं बोलूँगा कि आपको <clears throat> सात आठ दिन में आप कर ही सकते हो और इसमें मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस आपको बायोकेमिस्ट्री के मिलेंगे। सेल बायोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको cell cycle, cell cycle prepare करना है। सेल साइकिल के अलावा जो है कैंसर आप प्रिपेयर कर सकते हो, कैंसर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, सेल साइकिल। उसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट सेल ऑर्गेनेल्स का फंक्शन क्या है वो आप जो है याद कर सकते हो। इसके अलावा प्रोटीन ट्रैफिकिंग वाला जो चैप्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन ट्रैफिकिंग। इसके अलावा जो है मियोसिस, माइटोसिस आप पढ़ के जाओगे तो वहां से भी एक आधा एक आधा क्वेश्चन आपको मिल जाता है। लेकिन सेल साइकिल, कैंसर, उसके अलावा function of different cell organelles, protein trafficking and the meiosis and mitosis, तो ये टॉपिक्स मैं बोलूंगा कि आपको प्रिपेयर करने हैं सेल बायोलॉजी से। Let come to the molecular biology, the third unit. Molecular biology में दो तीन टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रेप्लिकेशन से आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं और रेप्लिकेशन बहुत सिंपल भी है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, तो आप एक ही दिन में जो है रेप्लिकेशन ट्रांसक्रिप्शन खत्म कर सकते हो। लेकिन ट्रांसक्रिप्शन का जो पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग वाला पार्ट है वहां से मेजॉरिटी ऑफ द क्वेश्चंस आपको पूछे जाते हैं, या फिर जो आपका ट्रांसलेशन का जो प्रोसेस है वहां से आपको क्वेश्चन आते हैं, जेनेटिक कोड से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। तो आप तीनों प्रोसेसेस ही अच्छे से करिए मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के, replication, transcription, post transcriptional processing and translation वाला प्रोसेस, और ट्रांसलेशन के बाद पोस्ट ट्रांसलेशनल मॉडिफिकेशंस। इसके अलावा डीएनए के स्ट्रक्चर, बेसिस क्या क्या काम करते हैं, क्या क्या फंक्शनल ग्रुप में डिफरेंस होता है, उसके अलावा म्यूटाजन्स कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से एंटीबायोटिक्स हैं, उसके बारे में भी एक एक बार आप लोग देख के जाना, तो वहाँ से भी आपको सीधे सीधे क्वेश्चन मिल जाते हैं। इसके अलावा सेल कम्युनिकेशन, सेल सिग्नलिंग से भी आपको अच्छे खासे क्वेश्चन, ग्राफिकल क्वेश्चन आते हैं, तो आपको ये चैप्टर जो है कवर कम करना पड़ेगा। साथ के साथ में इसी यूनिट में आपकी आती है इम्यूनोलॉजी। इम्यूनोलॉजी से भी कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसमें भी आपकी एंटीजन, एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर और कौन-कौन से प्रोसेसेस होते हैं इम्यूनोलॉजी में, कौन सी सेल जो है किसको एक्टिवेट करती हैं, तो ये सब बातें आपकी जो है इम्यूनोलॉजी वाले चैप्टर में होंगी। इसके अलावा जो डेवलपमेंटल बायोलॉजी, इसके अलावा प्लांट और एनिमल फिजियोलॉजी है, ये बॉटनी जूलॉजी के बच्चे जो है उनको ज़्यादा पता है, तो इसको मैं स्किप कर रहा हूँ because I don't know much about the developmental biology और एनिमल फिजियोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी, तो इन तीनों चीज़ों को मैं अवॉइड कर रहा हूँ यहाँ पे। इसके अलावा जेनेटिक्स की अगर मैं बात करूँ तो जेनेटिक्स के कुछ टॉपिक्स हैं, जैसे कि आपकी क्लासिकल जेनेटिक्स है, वो तो सभी बच्चे पढ़ते ही हैं जो मेंडेलियन जेनेटिक्स में आती है। मेंडेलियन जेनेटिक्स के अलावा जो आपकी ईपीस्टेसिस वाला जो कॉन्सेप्ट है, ईपीस्टेसिस एपिस्टेसिस से रिलेटेड जो भी वेरिएशन मिलता है रेशोज में, उस पर भी आपको कभी कभार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इसके अलावा जो मैं बात करूं तो पेडिग्री का क्वेश्चन 100% आएगा। पेडिग्री, पेडिग्री के अलावा जो है आपका <clears throat> प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन, पेडिग्री प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं जेनेटिक्स में, जीनोटाइप की या फिनोटाइप की। इसके अलावा जो आपकी बैक्टीरियल जेनेटिक्स है या माइक्रोबियल जेनेटिक्स है, उसको भी एक बार आप लोग अच्छे से पढ़ के जाइएगा। कई बार दो दो क्वेश्चन जेनेटिक्स के वहां से भी आ जाते हैं। तो तीन चार टॉपिक मैं बोल रहा हूं जो आपको अच्छे से करके जाने हैं। चार पांच क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जेनेटिक्स के, पेडिग्री, प्रोबेबिलिटी, एपिस्टेसिस, उसके अलावा क्लासिकल जेनेटिक्स, उसके अलावा माइक्रोबियल जेनेटिक्स। चार पांच, चार से पांच क्वेश्चन जो भी जेनेटिक्स के आएंगे, पार्ट सी के आए चाहे पार्ट बी के आए, वो आपके सारे के सारे बन जाएंगे। इकोलॉजिकल प्रिंसिपल्स का मुझे उतना पता नहीं है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आता है। इवोल्यूशन एंड बिहेवियर में मैं कहूँगा कि आपको एक टॉपिक बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए, वो है हार्डी वीनबर्ग। हर बार एक क्वेश्चन मिनिमम पूछा जाता है, पार्ट बी में या फिर पार्ट सी में, ठीक है, तो कहीं पे भी पूछा जाए। इसके अलावा इवोल्यूशन एंड बिहेवियर में जो आपको और कुछ पढ़ना चाहिए वो है आपका कि किस तरीके से जो है फाइलोजेनेटिक ट्री बनाए जाते हैं, कैसे उनका एनालिसिस किया जाता है, कौन-कौन से टाइप के ट्रीज बनाए जाते हैं और कौन-कौन से सॉफ्टवेयर वहाँ पे यूज़ किए जाते हैं। इस सब टाइप के भी क्वेश्चंस आप लोगों को पूछे गए हैं। तो इवोल्यूशन में बहुत ज़्यादा नहीं, इसके अलावा ह्यूमन इवोल्यूशन कैसे हुआ है या प्लांट्स का इवोल्यूशन कैसे हुआ है, कौन से इपॉक या कौन से इरा में जो है कौन से प्लांट डेवलप हुए, कौन से जो है आ, ह्यूमंस के अंदर कौन कौन से ह्यूमंस कौन से इपॉक या इरा में मिले, इस तरीके के क्वेश्चन भी डायरेक्ट क्वेश्चन आपको पूछ लिए जाते हैं। तो इवोल्यूशन बिहेवियर में दो चार ही टॉपिक हैं जो आपको प्रिपेयर करने, जहां से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन मिलता है, हर साल मिलता है। अप्लाइड बायोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे <clears throat> एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड जीन ट्रांसफॉर्मेशन जो मेथड है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां से एक से दो क्वेश्चन हर बार आते हैं, पार्ट सी में भी आता है, पार्ट बी में भी आता है। इसके अलावा यहां से जो दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है जीनोम एडिटिंग टूल्स, जिसमें आपके कई सारे आते हैं, तो वहां से भी जीनोम एडिटिंग टूल्स एक बार जरूर पढ़िएगा। इसके अलावा एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड जो जीन ट्रांसफॉर्मेशन मेथड है उसको भी पढ़िएगा। इसके अलावा जो मार्कर असिस्टेड मार्कर असिस्टेड जो सिलेक्शन है वो कैसे होता है, उसका क्या प्रोसेस होता है, उस पर भी एक आधा एक आधा क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। इसके अलावा बायो रीमेडिएशन का क्वेश्चन कभी कभार पूछ लिया जाता है। बट दो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो जो कि हर बार क्वेश्चन आता ही आता है, एक तो जीनोम एडिटिंग टूल्स और दूसरा है आपका Agrobacterium tumefaciens based gene transfer applied biology में। <clears throat> Methods of genes, methods in biology की अगर मैं बात करूं तो मेथड्स इन बायोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट तो है आपकी रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। वहां से कम से कम दो क्वेश्चन पार्ट सी में और एक से दो क्वेश्चन पार्ट बी में आते ही आते हैं, तो आरडीटी को कंप्लीट करके जाइएगा। इसके अलावा जो आपकी डीएनए सीक्वेंसिंग या प्रोटीन सीक्वेंसिंग वाले मेथड्स हैं उनको एक बार अच्छे से पढ़ के जाइएगा, वहां से भी क्वेश्चन आपको आता है। माइक्रोस्कोपी से आपको कम से कम एक क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा जो आपकी ब्लॉटिंग टेक्निक्स हैं वहां से भी हर बार क्वेश्चन आता ही आता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं सीडी फ्लोरोसेंस, मतलब प्रोटीन डीनेचुरेशन रीनेचुरेशन काइनेटिक्स जो स्टडी करने के मेथड्स हैं, वहां से भी एक से दो क्वेश्चन आपको पूछे ही जाते हैं। तो माइक्रोस्कोपी हो गया, प्रोटीन रीनेचुरेशन डीनेचुरेशन काइनेटिक्स मतलब सर्कुलर डाइक्रोइज्म है, वहां पे फ्लोरोसेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी है, वहां से भी क्वेश्चन आता है। इसके अलावा जो है सीक्वेंसिंग मेथड्स हो गए, प्रोटीन डीएनए सीक्वेंसिंग मेथड्स हो गए, वहां से क्वेश्चन आपको आता है। ब्लॉटिंग मेथड्स हो गए, वहां से आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मॉलिक्यूलर मार्कर्स हो गए, वहां से एक क्वेश्चन जरूर आता है। इसके अलावा आरडीटी से किससे कम से कम आपके दो से तीन क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। तो जो बच्चे जिन्होंने बेसिक बेसिक सब्जेक्ट्स पढ़े हैं such as biochemistry, mole bio, cell bio, cell communication, cell signalling, या मैं कहूँ अप्लाइड सब्जेक्ट्स पढ़े हैं, जेनेटिक्स हो गया, अप्लाइड बायोलॉजी हो गया, मेथड्स इन बायोलॉजी हो गया, एवोल्यूशन एंड बिहेवियर हो गया। इसके अलावा मैं दो टॉपिक यहाँ पे छोड़ रहा हूँ, diversity of life forms, ecological principles या इकोलॉजी, और इधर आपकी है developmental biology plant and animals की, इसके अलावा फिजियोलॉजी है प्लांट्स एंड एनिमल्स की। तो मैंने आपको चार यूनिट यहाँ से, इसके अलावा एक पांचवी यूनिट जेनेटिक्स वाली, इसके अलावा इवोल्यूशन एंड बिहेवियर, उसके अलावा मैंने अप्लाइड बायोलॉजी और मेथड्स इन बायोलॉजी के कुछ टॉपिक्स आपको बताए हैं कि इनमें से कौन-कौन से टॉपिक्स आप कवर अप करके जाओगे जिनसे आपको हर बार क्वेश्चन आता ही आता है। अगर मैं प्लांट फिजियोलॉजी की भी बात करूं तो यहाँ पे आपको जो तैयार करना है सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे फोटोसिंथेसिस वाला पोर्शन है, वहाँ पे एक से दो क्वेश्चन आपको पूछे ही जाते हैं। इसके अलावा स्ट्रेस प्लांट बायोलॉजी वाला जो पोर्शन है जहाँ पे आपके प्लांट हार्मोन्स आते हैं, वहाँ से भी क्वेश्चन पूछा ही जाता है।
ह्यूमन फिजियोलॉजी की अगर मैं बात करूं तो जो आपका सर्कुलेटरी सिस्टम है वहाँ से जो है हीमोग्लोबिन से रिलेटेड या फिर आपके हार्ट से रिलेटेड जो है क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ से भी आप कोई कोई टॉपिक जो है जो भी आपके आपने अगर सब्जेक्ट पढ़ा है तो जो आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लगते हैं वो भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। डेवलपमेंटल बायोलॉजी भी आप प्रिपेयर कर सकते हो। बट जो बाकी की सात आठ यूनिट्स हैं वहाँ से मैंने आपको सेलेक्टेड टॉपिक्स बताए हैं कि आपको कौन-कौन से टॉपिक्स ये आठ दस दिन में आप तैयार करके अच्छे से अच्छे रिजल्ट ला सकते हैं। Thank you.